सबस्क्राइब करें फुली फॉर वर्ड यूट्यूब चैनल को और साथ दिएगे बेल आइकन पर प्रेस करें ताके हमारी नियू तुमाम आने वाली वीडियो आपको मिल सके असलाम लेक्म दोस्तों आप देख रहे हैं फुली फॉर वर्ड यूट्यूब चैनल मेरा नाम है आजम दोस्तों यहां पर आपके सामने मवजूद है एर कंडिशनर का आउड़ जूनट के साइट पर जो लगा होता है वाल इसको हम सक्शन वाल बोलते हैं बड़ा वाल जो है बड़े साइज वाल इसको सक्शन वाल और जो शोटा उसको हम डिस्चार्ज वाल बोलते हैं यह गैस लोग के लिए काम आते हैं यहां पर हम जोइंट कुनेक्ट कर सकते हैं और गैस लोग करने के लिए हम एलन की का यूज़ करते हैं ओफ करके लेकिन अक्सर ऐसी प्रोपल हों कि solution क्या है लगे हुए है ये तो मैंने उतार कर रखे हैं प्रैक्टिकल आपको दिखाने के लिए ये connect होंगे आउडर यूनिट में ही वहीं पर आप इसको कैसे सही कर सकते हैं मतलब कि आपको इतना इसको उतार कर गैस प्रैलिंग न्यू ले कर आएं आप उसको लगाएं तो बेहतर है कि आप इसको ही ठीक करें ये भी ठीक हो जाता है तो प्रोपर इसका एक तरीका कार है उसके जरी से आप इसको जो है बहुत ही असानी इसे बिलकुल सही से ठीक कर लेंगे इस वीडियो को एंट तक जुरू देखेगा आपको मैं इस पर प्रोपर बताने वाला हूँ कि आप किस तरह से इसको जो है बिलकुल सही कर सकती है मैंने खुद कई बात न्यू वाल लगाए लेकिन महीने दो महीने बाद वो खुद यहां से लीकिज कर गए उसकी प्रोप्लम क्याती है टेक्निशन यहां से जब गैस ओपन करता है तो वो जब टाइट करता है यानि के भी ओपन की गैस ओके यहां पर ऑपन हो चुकी है लेकिन अकसर टेक्निशन इसको ओड जोर से जो है नीचे की तरफ प्रेस करता है ताकि अच्छे से ओपन हो लेकिन हमें जोर से करने की जरुद नहीं है जहां पर ये open हो गई वही पर हमें बस इसको छोड़ देना चाहिए हम जब इसको जोड़ लगाते हैं मतलब कि ओर tight करते हैं तो ये gas low करने के लिए जब tight करते हैं या open करने के लिए इसको ओर मज़ीद open करते हैं tight करते हैं तो फिर इसके अंदर एक seal होती है rubber जो के gas को यहां से leakage होने से बचाती है तो वो crack हो जाती है, damage हो जाती है तो उसकी वज़ाद से gas यहीं से leakage हलकी होना शुरू हो जाती है तो अब मैं यहां पर इसको आपको करके दिखाता हूँ इसमें leakage problem थी, यह मैंने उतार लिया आपको उताने के जोर नहीं, लेकिन यह मैंने waste कर दिया लेकिन मैं practical के लिए आपके सामने लेकर आया हूँ इसकी हम अंदर से condition देखेंगे कि क्या wall इसका seal वो सही है या नहीं सही और दूसरे number पर हम इसको बिल्कुल clear करेंगे आप लगे लगे आउड़ोर में इसको असानी से कर सकते हैं clear करने के लिए आपको इसको allen की को off ही करना है तो इसके अंदर एक आपको seal जो है वो देखने को मिलेगी lock, ring type lock बना हुआ है जहाँ पर यह आपको मैं दिखाता हूँ तो यहाँ पर एक यह इसका cut है और एक यह है बाकी यह proper अंदर की तरफ यह ring है white color का को दीख रहा होगा यह ring है और इस ring को हमने बाहर निकालना है यह ring अक्सर टेक यह यह शायद आप मेंसे कुछ ने की हो ट्राइप पहले भी तो यह ring जो है असानी से बाहर नहीं निकल दा तो मैं इसकी भी आपको एक trick बता देता हूँ बहुत ही असानी से आप इसको बाहर भी निकाल पाएंगे और फिर अंदर दुबारा फिड आप इसको फिट भी कर सकेंगे इसके center से आपने यानि कि एक point यहाँ पर आप देखेंगे तो एक side यह है और एक यह है इस तरफ लिकुल side नहीं है आपने यहाँ पर center से जो है screw driver या ऐसी कोई flat ऐसी चोटी सी जो बरीक भी हो उसके ज़री से आप इसको नीचे की तरफ अंदर की तरफ press किजिएगा तो मैं इसको press करता हूँ और start करता हूँ okay try कर लेता हूँ मैं इसको open करने के लिए okay तो आप इसको इसी तरह try करें एक दो बार असानी से यह बाहिर आ जाएगा okay मैंने try किया आप देख सकते हैं कि यह line उपर है और वो अभी नीचे हो चुका है यह इसका wall okay तो अब आपने इसको बिल्कुल नीचे press किया तो यह खुबाखुद बाहिर आ गया अब मैं इसको बाहिर निकाल लेता हूँ okay अब बहुत ही असानी से यह बाहिर आ जाएगा okay तो इसको आप संबाल कर रखें क्योंकि यह बाद में वापस भी लगाना है बहुत ही आसान है अब मैं इसको island कीक के जरीए से बिल्कुल open करता जाता हूँ और यह खुबाखुद बाहिर आ जाएगा इसको proper हमने बाहिर निकालना होकी आ चुका है इसको आप हलका लका press करके okay हलका लका move करके इसको आप बाहिर निकाल सकते हैं okay तो मैं इसको बाहिर निकालने की कोशिश करता हूँ okay बाहिर मैंने इसको निकाल लिया है इसके condition तो बहुत ही rough है damage ओप आप देखेंगे तो आपको इसकी जो seal है वो बिल्कुल damage हो चुकी है तो यह gas को नहीं रोक सकता जी हाँ इसका यह है इसका ring okay seal rubber की seal है okay यह दो बिल्कुल damage हो चुकी है आप देखेंगे है तोट कर नीचे गिड़ गई okay तो मतलब कि बहुत ही ज्यादा damage है मैं इसको अच्छे से wash कर लेता हूँ okay तो अभी मैंने इसको बिल्कुल अच्छे से wash कर लिया है okay तो यह है मेरे पास एक new ring इसका okay new ring तो black color में भी होते है white भी तो मेरे पास green है okay तो इसको अब मैंने इसके उपर fit करना है okay तो यह ring हम fit कर लेते हैं okay बहुत ही अच्छे से यह fit हो चुका है ring इसके उपर okay तो इस अब इसको हमने भी वापस वैसे ही इसे रखें और इसको अगर आपके पास grease है वो इसके उपर आप लगा देंगे रिंग पर तो और भी अच्छा होगा okay तो इसको प्रेस किया ओके अब इसको बिल्कुल हमने टाइट करना है okay अब टाइट करते जाएंगे जहां पर इसका end होगा यानि कि खुदी पता चल जाएगा यहां पर okay इसको मजीड टाइट करने की जुरूरत बिल्कुल भी नहीं है अब रिंग का कमाल है बाकी रिंग को हमने कैसे सेट करना है बाद में तो यह थोड़ा मुश्किल होता है लेकिन बहुत ही आसान है ट्रिक यानि कि आपको पता होनी चाहिए किस तरह से आप करना है अब इसकी बैक साइट जिस तरह मैंने इसको नीचे किया था यही बैक साइट कर जो है पहले मैं नीचे करूँगा और जो आगे दो इसके फ्रांट पर यह हम बाद में देखेंगे तो इसी को मैं ट्राइब करता हूं पहले प्रेस करना है नीचे की तरफ जड़ा बैक सेट से तो ओके अप्रेस करना है तो ओके तो ओकेश वाइब आप से तो ओकेश तो ओकेश अप्रेस अप्रेस । OS पैङ लुफ यह आफOP को अच्छे से समझ होगा के ये बॉल जो है खराब हो जाती हैं इसगो टाइड स्टाइड करने के वज़ए से यह जब हम इसको ओपन करते हैं तो बैक साइड़ सी कर देते हैं तो तब यह रिंग जो है वो क्रैक हो जाता है इसकी हालत तो आपने देख ही ली तो इसको अगर हो भी जाए ऐसा नियू तो आप लगे लगे आउड़ यूनट में ही सिर्फ आपको गैस जो है वो वेस्ट करनी पड़ेगी वो तो आपको करनी ही पड़ेगी लेकिन आपको जो है एक्स्ट्रा महिनत जो करनी अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक शेयर जरू कीजिएगा चैनल पर न्यू है तो इस वीडियो की नीचे रेड बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर लें और साथ वेल आइकन पर प्रेस कर लें ताकि आपको हमारी डेली आने वाली वीडिय वीडियो जो है वो मिलती रहें और आप ऐसे ही देखकर फाइदा उठाते रहें तो अब तक लिए इतना ही जाज़त दीजिए अल्लाहाफिज